बिहार में हुए जाति आधारित गणना की रिपोर्ट आज सरकार ने सार्वजनिक कर दी। जिस दिन का बेसब्री से इंतजार था वो दिन आज गांधी जयंती के मौके पर बिहार सरकार की तरफ से जो जाति आधारित गणना कराई गई थी बिहार में, उसकी जो रिपोर्ट थी वो सार्वजनिक कर दी गई है। सीधा सीधा इसका ये मतलब है कि अब ये साफ हो गया है कि बिहार में किस जाति के कितने लोग रहते हैं। अब आपको बता दें कि ये रिपोर्ट जारी होने के बाद इस पर सियासत और तेज हो गई है। बीजेपी अपने तरीके से जहां एक तरफ महागठबंधन की सरकार पर निशाना साध रही है, तो वहीं अब महागठबंधन में क्रेडिट लेने की होड़ जो है वो शुरू हो गई। और सबसे पहला रिएक्शन इस पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का आया है। जी हाँ, लालू प्रसाद यादव ने ये कहा है कि बिहार का ये ऐतिहासिक क्षण था। बिहार में जो है जाति आधारित गणना जिस तरीके से कराई गई है, जो रिपोर्ट सार्वजनिक किया गया है, अब दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में जब बीजेपी जो है वो हार जाएगी और देश में विपक्ष की सरकार बनेगी तो पूरे देश में जातीय जनगणना कराई जाएगी। लालू प्रसाद यादव ने साफ-साफ ये कहा है कि जिस तरीके से बिहार में तमाम अड़ंगों के बावजूद जाति आधारित गणना कराई गई, नीतीश सरकार ने काम पूरे करा लिए और जो रिपोर्ट सार्वजनिक करना था वो भी आज हो गया है। हम आपको सबसे पहले बताते हैं कि लालू प्रसाद ने ट्वीट करके क्या कुछ लिखा है। देखिए, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद ने भी लंबा चौड़ा ट्वीट किया है। लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट करके लिखा है कि आज गांधी जयंती के इस ऐतिहासिक क्षण के हम सब साक्षी बने हैं। बीजेपी की अनोखी साजिशों, कानूनी अड़चनों और तमाम षड्यंत्र के बावजूद आज बिहार सरकार ने जाति आधारित सर्वे को रिलीज किया है। ये आंकड़े वंचितों, उपेक्षितों और गरीबों के समुचित विकास और तरक्की के लिए समग्र योजना बनाने एवं हाशिए के समूहों को आबादी के अनुपात में प्रतिनिधित्व देने में देश के लिए नाजिर पेश करेंगे। सरकार को अब सुनिश्चित करना चाहिए कि जिसकी जितनी संख्या उसकी उतनी हिस्सेदारी हो। हमारा शुरू से मानना है कि राज्य के संसाधनों पर न्याय संगत अधिकार सभी वर्गों का हो। केंद्र में दो हज़ार चौबीस में जब हमारी सरकार बनेगी तब पूरे देश में जातीय जनगणना करवाएंगे और दलित, मुस्लिम, पिछड़ों और अति पिछड़ा विरोधी भाजपा को सत्ता से बेदखल करेंगे। तो बड़ी बात लालू प्रसाद यादव ने कह दी है। लालू प्रसाद यादव ने दो हज़ार चौबीस के चुनाव को लेकर के भी सीधा सीधा ये कह दिया है कि केंद्र में हमारी सरकार बनेगी और जब हमारी सरकार केंद्र में बनेगी तो हम पूरे देश में जाति आधारित गणना करवाएंगे, जातीय जनगणना करवाएंगे और दलित, मुस्लिम, पिछड़ा और अति पिछड़ा भाजपा को जो भाजपा दलित पिछड़ा विरोधी है उसे सत्ता से बेदखल करेंगे। देखिए, तेजस्वी यादव भी पीछे नहीं है। जहां एक तरफ लालू प्रसाद यादव ने लंबा चौड़ा ट्वीट किया और इसे बताया कि जिस क्या किस तरीके से बिहार सरकार को सफलता मिली और किस तरीके से मुश्किलों का सामना करने के बावजूद बिहार सरकार ने आज ये बड़ा काम पूरा कर लिया है। इसके बाद तेजस्वी यादव भी चुप नहीं है। तेजस्वी यादव ने भी बीजेपी पर तीखा हमला किया है और तेजस्वी यादव ने भी ये बताया है कि बीजेपी के तमाम साजिशों के बावजूद बिहार में ये ऐतिहासिक काम कर लिया गया है, बड़ा काम महागठबंधन की सरकार ने किया है। और तेजस्वी यादव ने भी साफ-साफ ये कहा है कि अब जल्द ही जब केंद्र में विपक्ष की सरकार बनेगी तो पूरे देश में ये जातीय जनगणना कराई जाएगी और बिहार में जिस तरीके से इतिहास रचने का काम किया है, बिहार से देश को सीख मिलेगी। तेजस्वी यादव ने क्या कुछ ट्वीट करके लिखा है हम आपको वो भी बताते हैं। अब बता दें कि बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने भी ट्वीट किया है। तेजस्वी यादव ने लिखा है कि कम समय में जाति आधारित सर्वे के आंकड़े एकत्रित और उन्हें प्रकाशित कर बिहार आज एक बार फिर से ऐतिहासिक क्षण का गवाह बना है। दशकों के संघर्ष ने एक मील का पत्थर हासिल किया। इस सर्वेक्षण को न सिर्फ वर्षों से लंबित जातिगत आंकड़े प्रदान किए बल्कि उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति को भी ठोस संदर्भ दिया। अब सरकार त्वरित गति से वंचित वर्गों के समग्र विकास एवं हिस्सेदारी को इन आंकड़ों के आलोक में सुनिश्चित करेगी। इतिहास गवाह है, भाजपा नेतृत्व में कई माध्यमों से कितनी तरह की रुकावटें डालने की कोशिश की गई। बिहार ने देश के समक्ष एक नाजिर पेश की और एक लंबी लकीर खींच दी सामाजिक और आर्थिक न्याय की मंजिलों के लिए। आज बिहार में हुआ है, कल पूरे देश में करवाने की आवाज उठेगी और वो कल बहुत दूर नहीं। बिहार ने फिर देश को दिशा दिखाई और आगे भी दिखाता रहेगा। जय हिंद, जय बिहार। तो तेजस्वी यादव ने भी बड़ी बात कही है। तेजस्वी यादव ने ये कहा है कि बिहार ने एक उदाहरण पेश कर दिया है और आने वाले दिनों में जिस तरीके से बिहार में जाति आधारित गणना कराई गई है उस तरीके से पूरे देश में जाति आधारित गणना होगी। अब देखिए, जाति आधारित गणना की रिपोर्ट सार्वजनिक होने के बाद लगातार जो क्रेडिट politics है वो हो रही है। लालू प्रसाद यादव इस पर सामने आए हैं, तेजस्वी यादव इस पर सामने आए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी इसको लेकर के अब नीतीश तेजस्वी से अलग-अलग तरह के सवाल पूछ रही है। बहरहाल अब देखने वाली बात ये होती है और दिलचस्प होगा ये देखना कि बीजेपी के सवालों को अब किस तरीके से महागठबंधन की सरकार टैकल करते नजर आती है। आप इस बारे में क्या कुछ राय रखते हैं, कमेंट सेक्शन में जाकर के हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.